हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स बीएससी स्टूडेंट। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। यहाँ जो आई टैब है यहाँ पर जाके मेरे प्रीवियस वीडियोस आप देख सकते हैं। स्टूडेंट, मैंने अभी real analysis की एक सीरीज स्टार्ट करी जहां पर सेट थ्योरी है, नेबरहुड है, इंटीरियर पॉइंट है और भी बहुत सारे टॉपिक्स मैंने अपलोड किए। तो यहाँ जो आई टैब है यहाँ पे जाके मेरे प्रीवियस वीडियोस आप देख सकते हैं। स्टूडेंट, आज मैं आपके सामने पढ़ाने वाला हूँ limit point के बारे में और limit point बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है और उसके बाद फिर बेल्जनो वाइस्ट्रेस थ्योरम है वो मैं आपके सामने करूंगा और आज मैं आपके सामने पढ़ाऊंगा limit point के अंदर जो derived set होता है वो क्या होता है, क्लोजर क्या होता है एंड जो क्लोज सेट की डेफिनेशन होती है वो हम इससे कैसे निकालते हैं, वो सब मैं आपके सामने पढ़ाने वाला हूं। सो स्टूडेंट देखते हैं। स्टूडेंट यहाँ पे देखिए limit point के बारे में। सो limit point होता क्या है, ध्यान दीजिए। ये limit point को समझने से पहले हमें यहाँ पे नेबरहुड का जो कंसेप्ट है और इंटीरियर पॉइंट है वो एक बार आप आई टैब पे जाके देख लेना, आपको अच्छा समझ में आएगा। फिर ये देखोगे तो अच्छा लगेगा। Let S is subset of R, a real number L is called a limit point of S if every neighborhood of L contain infinite number of member of S. इसमें मैं आपके सामने एक एग्जांपल देना चाहूंगा जो मैंने लास्ट टाइम पे मैंने आपके सामने नेबरहुड समझाया था और वहां पे इंटीरियर पॉइंट के बारे में बताया था कि जीरो और वन एक क्लोज सेट है। अगर इस जीरो की बात करें तो जीरो के नेबरहुड में जीरो माइनस एप्सिलॉन और जीरो प्लस एप्सिलॉन, तो ये जो पॉइंट होता है, अगर हम बात करें zero minus epsilon and zero plus epsilon, ये सेट क्लोज सेट जीरो वन के अंदर कंटेन नहीं करता है, नहीं करता है, राइट है ना, कंटेन नहीं करता है, इसलिए जीरो इसका इंटीरियर पॉइंट नहीं होता है, है ना, जो मैंने लास्ट क्लास में पढ़ाया था आपको। बट स्टूडेंट मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये पूरा सेट तो इसके अंदर zero minus epsilon zero plus epsilon जो सेट है ये जीरो वन के अंदर, मतलब ये जो जीरो वन के अंदर कंटेन नहीं करता है, बट कुछ इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट जरूर हैं जो इस जीरो को छोड़ के, इसको छोड़ के बहुत सारे इनफाइनाइट पॉइंट्स होंगे जो इस सेट जीरो वन के अंदर, क्लोज सेट जीरो वन के अंदर क्या करेंगे, कंटेन करेंगे। मतलब जीरो इसका क्या हो जाएगा, limit point हो जाएगा। इसी टाइप से अगर वन की बात करें तो वन में भी बहुत सारे पॉइंट, जैसे one minus one minus epsilon और वन प्लस एप्सिलॉन करें तो यहाँ पे बहुत सारे इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स होंगे वन के अलावा जो इस सेट जीरो वन के अंदर कंटेन करेंगे। तो ये जीरो और वन भी क्या होगा, इसका limit point हो जाएगा, है ना। बाकी इसके अंदर बाकी जो पॉइंट्स होते हैं वो तो सब limit point होते ही होते हैं, पर एंड पॉइंट्स भी यहाँ पे क्या हो जाएंगे, limit point हो जाएंगे, राइट। तो ये मैंने आपके सामने बताया था नेबरहुड वाले कंसेप्ट में कि जीरो और वन जो एंड पॉइंट्स होते हैं वो इंटीरियर पॉइंट नहीं होते because वो उसके अंदर पूरा कंटेंट नहीं करता है, बट कुछ इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स यहाँ पे जीरो और वन के जो एंड पॉइंट्स के इनफाइनाइट नंबर, अगर हम इसका नेबरहुड ले तो इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स इस जीरो वन क्लोज सेट के अंदर कंटेन करते हैं, या फिर इसका एंड पॉइंट पे बहुत सारे इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स इसके अंदर कंटेन करते हैं, इसलिए जीरो और वन जो होगा वो limit point यहाँ पे होगा। तो limit point की परिभाषा में यही है कि अगर हम उसका नेबरहुड लें तो वहां पे उस पॉइंट को छोड़ के इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट उस सेट के अंदर कंटेन करने चाहिए, तो वो उसका क्या होता है, limit point होता है, राइट। तो ये मैंने आपके सामने यहाँ पे समझा रखा है ना कि zero one both are the limit point of this zero one, है ना। इसमें every neighbourhood of zero one contain infinite number of point zero and one, है ना, ठीक है। पूरा सेट तो नहीं होता पर इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स उस सेट के अंदर कंटेन कर जाते हैं। सो यहाँ पे ध्यान देने, every point of R, इसमें जो रियल नंबर होता है उसका हर पॉइंट यहाँ पे क्या होता है, limit point होता है, क्योंकि रियल नंबर में तो बहुत सारे पॉइंट्स ऐसे होंगे जो उस पॉइंट के अलावा आ, आ, उसका नेबरहुड के अंदर कंटेन करेंगे, राइट। इसमें यहाँ पे कोई भी फाइनाइट सेट है ना, वो कभी भी यहाँ पे limit point नहीं होता है ना, तो फाइनाइट सेट का कोई भी limit point नहीं होता। फॉर एग्जांपल मैं आपके सामने लूँ यहाँ पे कि हमने कोई फाइनाइट सेट लिया, मान लीजिए ये सेट है वन कोमा टू कोमा थ्री, अगर मैं इसको रियल नंबर पे दिखाऊं, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, तो इसमें यहाँ पे कोई भी पॉइंट ले लें, वन ले लें, तो वन का जो नेबरहुड आएगा है ना, वन माइनस एप्सिलॉन और वन प्लस एप्सिलॉन में यहाँ पे इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स, कोई भी ऐसे पॉइंट नहीं होंगे इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट जो इस सेट के अंदर क्या कर जाएंगे, क्योंकि वन के अलावा तो दूसरा कोई है ही नहीं यहाँ पे, टू के अलावा कोई दूसरा नहीं, तो जितने भी हमारे पास फाइनाइट सेट होते हैं उनका कोई भी limit point एग्जिस्ट नहीं करता है। क्लियर है, है ना। तो ऐसे एग्जांपल अभी मैं आपके सामने बताऊं, फॉर एग्जांपल यहाँ बता रखा मैंने एक्स वन एक्स टू, ये कोई हमारे पास फाइनाइट सेट है, है ना। तो इस फाइनाइट सेट का अगर हम यहाँ पे limit point लें, मतलब नेबरहुड लें x one minus epsilon x plus epsilon, तो ये इस यहाँ पे कोई भी हमारे पास पॉइंट ऐसा नहीं होगा जो इस सेट के अंदर क्या कर जाए कंटेन, क्योंकि x1 के अलावा दूसरा कोई पॉइंट नहीं है इसके आसपास में जो इसके अंदर कंटेन करेगा। So there is x1 is not limit point, similarly x2 और xn is not a limit point. तो इस थ्योरम को बहुत इजीली हम यहाँ पे प्रूव कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, इसमें limit point ऑफ S, मैं नेट मैं और may not be belong to S. Student जो limit point है जरूरी नहीं है कि वो सेट के अंदर हो, है ना। एग्जाम्पल लेते हैं, इसमें यहाँ पे अगर मैं ओपन सेट लूं, ये ये ओपन सेट है जीरो और वन, है ना, तो इसमें ओपन सेट का अगर हम जीरो का नेबरहुड लें, है ना, तो ये आएगा हमारे पास जीरो माइनस एप्सिलॉन और ये आएगा जीरो प्लस एप्सिलॉन। तो बहुत सारे ऐसे पॉइंट होंगे इस जीरो के अलावा जो इस सेट के अंदर क्या कर जाएंगे, कंटेन कर जाएंगे। तो जीरो इसका क्या हो जाएगा, limit point हो जाएगा। इसी टाइप से जो वन है, इसमें वन भी इसका क्या हो जाएगा, limit point हो जाएगा, क्योंकि जीरो मतलब वन माइनस एप्सिलॉन और वन प्लस एप्सिलॉन क्या होगा इसके अंदर, मतलब इस one minus epsilon one plus epsilon के बहुत सारे इनफाइनाइट नंबर पॉइंट्स होंगे जो इस जीरो वन के अंदर ओपन सेट के अंदर कंटेन करेंगे। तो जीरो और वन जो है वो इस ओपन सेट जीरो वन का limit point हो जाएगा। पर हम जानते हैं कि ओपन सेट में जीरो वन कंटेन नहीं करता है, है ना भाई, जीरो वन को ओपन सेट में नहीं, क्लोज सेट में जीरो वन तक जाता है ना, पर ओपन सेट में जीरो वन कंटेन नहीं करता, फिर भी जीरो और वन यहाँ पे क्या है उसके limit point है। तो ये ध्यान देने की जरूरत है कि limit point में जरूरी नहीं कि वो उसी सेट का पॉइंट हो, अगर नहीं भी है तो भी उसका limit point हो सकता है। भैया मेरी बात सुनो ना यार, समझो मेरी बात है ना, कि वो जरूरी नहीं कि भाई आपको उसका नेबरहुड के infinite number point set के अंदर कंटेन करने चाहिए, तो जरूरी नहीं कि वो पॉइंट इसके अंदर कंटेन करे। Getting my point?
तो इस तरह से हम बहुत इजीली यहाँ पे समझ सकते हैं, यही मैंने समझाया यहाँ पे। इसमें नेचुरल नंबर, नेचुरल नंबर जो है, है ना, यहाँ पे हम जानते हैं नेचुरल नंबर अगर हम बात करें तो ये वन है, ये टू है, ये थ्री है। तो इसमें यहाँ पे कोई भी हम इसका पॉइंट ले, जैसे हम ले यहाँ पे थ्री माइनस एप्सिलॉन और थ्री प्लस एप्सिलॉन, तो इस थ्री के अलावा कोई भी दूसरा पॉइंट ऐसा नहीं होगा जो इस सेट के अंदर क्या करेगा, कंटेन करेगा। खैर इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स तो होंगे ही नहीं, क्लियर है। तो यहाँ पे नेचुरल नंबर जो है उसका कोई भी limit point नहीं होता है। ऐसे सेट ऑफ इंटीजर जो होते हैं उसका भी कोई limit point नहीं होता, क्योंकि minus one, zero, one, two ऐसा आते हैं पॉइंट, है ना, तो बीच के पॉइंट होते ही नहीं है ना, तो वहां पे कोई भी उसका limit point नहीं होता। ऐसे ही हमारे पास जो एम्प्टी सेट होता है उसका भी कोई limit point नहीं होता। तो ये तीनों ऐसे सेट है जिनका कोई limit point नहीं होता है। गेटिंग my point? तो ये ध्यान देने की जरूरत है। The set of limit point of open set, है ना स्टूडेंट, हम जानते हैं कि ओपन सेट अगर हमारे पास ये जीरो और वन दे रखा है तो स्टूडेंट जीरो और वन में बीच के सभी पॉइंट्स limit point होते हैं और ये एंड पॉइंट भी limit point हो जाते हैं। तो स्टूडेंट इसका जो limit point का सेट होता है वो क्लोज सेट हो जाता है, ध्यान देने की जरूरत है। इसमें अगर हम बात करें इस पॉइंट के बारे में, S is equal to one upon n for n belongs to N दे रखा है, नेचुरल नंबर दे रखा है, तो इसका जो limit point होता है वो जीरो होता है। अगर आप, आप बोलोगे सर जीरो कैसे होगा करके बताओ, है ना, तो देखो यहाँ पर नेचुरल नंबर वैल्यू रखो one, one by two, one by three, अरे एन की वैल्यू रखते जाओ यहाँ पे वन टू थ्री ऐसे आता जाएगा ना, one by four, one by five, one by six ऐसे चलता जाएगा, one by ninety nine, one by hundred ऐसे चलता जाएगा up to up to infinite चल, राइट। अगर मैं इसको रियल नंबर पे दिखाने की कोशिश करूँ, राइट, ये हमारे पास वन है, है ना, ये हमारे पास जीरो है, क्लियर है। तो इसमें ये एक पॉइंट आ रहा वन, फिर ये आएगा वन बाई टू, है ना, इसमें ये आएगा वन बाई थ्री, इसमें ये आएगा वन बाई फोर, है ना। आगे देखते जाएंगे देखते जाएंगे तो यहाँ पे बहुत सारे इन्फाइनाइट पॉइंट्स इस जीरो के पास में आने लग जाएंगे ना, बहुत सारे ऐसे पॉइंट आएंगे जो अप्रोक्सीमेट जीरो के आसपास होगा। तो अगर जीरो का नेबरहुड लें तो ये आएगा जीरो माइनस एप्सिलॉन और जीरो प्लस एप्सिलॉन। तो इसमें यहाँ पे बहुत सारे इन्फाइनाइट पॉइंट जो होंगे इस जीरो के अलावा जो इस सेट जीरो इस सेट के अंदर क्या कर जाएंगे, इस सेट के अंदर क्या कर जाएंगे, कंटेन कर जाएंगे, इसलिए यहाँ पे जीरो इसका क्या हो जाएगा, limit point हो जाएगा। ध्यान देने की जरूरत है, क्लियर है, यही सच्ची समझाने की कोशिश कर रहा है ना। तो जीरो यहाँ पे क्या होता है, इसका limit point होता है। स्टूडेंट limit point निकालने का एक तरीका और ये भी होता है कि लिमिट क्या कर दो यहाँ पे, एन टेंड्स टू इन्फाइनाइट कर दो वन अपॉन एन, तो इसमें हम जानते हैं ये जीरो आएगा, है ना। इसी टाइप से अगर आप इसको चेक करना चाहते हो इसका limit point क्या होगा, तो इसको भी हम इस तरह से कर सकते हैं और ऐसा भी कर सकते हैं। लिमिट क्या करेंगे हम, n tends to infinitive n upon n plus one, और हम जानते हैं ये क्या आएगा इसमें, यहाँ पे एन कॉमन निकाल दीजिए आप, एन कॉमन निकालेंगे तो आएगा वन, और शून्य पे भी एन कॉमन निकालेंगे तो आएगा one upon one by n हो जाएगा, और ये एन से एन कैंसिल और एन टेंड्स टू इन्फाइनाइट वे क्या आ जाएगा इसमें वन आ जाएगा, राइट। तो इसका limit point क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, राइट। तो ये ध्यान देने की जरूरत। अब आता है इसमें derived set. इसमें derived set क्या होता है समझने की कोशिश करिए। derived set क्या होता है ध्यान दीजिए यहाँ पे। इसमें derived set का मतलब ये होता है कि सेट ऑफ limit point, जितने भी limit point होंगे उसका जो सेट होगा उसको हम derived set बोलते हैं। फॉर एग्जांपल हम बात करें, ये जो सेट है इसका limit point क्या होता है, जीरो होता है, तो ये इसका क्या हो जाएगा, derived set हो जाएगा। derived set को हम एस डैश से डिनोट करते हैं ना। इसका जो limit point, मैंने अभी आपको सामने बताया इसका जो limit point होता है वो क्या होता है, वन होता है, तो इसका जो derived set होता है वो क्या होता है, वन हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल नेचुरल नंबर, तो इसमें नेचुरल नंबर का जो limit point होता है वो क्या होता है, फाइव होता है ना। तो इसका जो derived set होगा, मतलब एन डैश से डिनोट करते हैं, वो हमारे पास फाइव हो जाएगा। ऐसे ही हमारे पास सेट ऑफ इंटीजर है, उसका भी हमारे पास क्या हो जाएगा यहाँ पे फाइव हो जाएगा ना, इसको हम फाइव बोलेंगे, राइट, है ना। मतलब कोई भी यहाँ पे क्या एलिमेंट नहीं होगा, क्लियर है।
तो ये हमारे पास क्या होगा, डिराइव सेट हो जाएगा। फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं कि जीरो और वन ये ओपन इंटरवल है, इसमें ओपन इंटरवल का जो डिराइव सेट होता है वो क्लोज इंटरवल होता है, क्योंकि जीरो और वन भी इसका limit point हो जाता है। गेटिंग my point, उसके बीच के पॉइंट होते ही हैं पर वो एंड पॉइंट भी limit point हो जाते हैं, राइट। तो ये इसका क्या हो जाता है, डिराइव सेट हो जाता है ना। अब बात करते हैं स्टूडेंट क्लोजर। अब स्टूडेंट क्लोजर का मतलब क्या होता है ना, आगे बढ़ते हैं, क्लोजर ऑफ ए सेट। स्टूडेंट कोई भी सेट है ना, मान लीजिए ये ए कोई सेट है और ये इसका डिराइव सेट है, दोनों का जो यूनियन होता है उसको हम क्लोजर बोलते हैं। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ध्यान देने की जरूरत है। डिराइव सेट और सेट का जो यूनियन होता है वो हमारे पास क्या होता है, क्लोजर होता है। फॉर एग्जांपल मैंने अभी आपके सामने बताया था कि ये जो सेट है इसमें इसका जो सेट का डिराइव सेट क्या आ रहा है और ये सेट है, तो इन दोनों का यूनियन, इसमें अगर मैं भरूं यहाँ पे one upon n such that n belongs to N है ना, और यूनियन जीरो कर दूं तो ये जो सेट आएगा इसमें ये इसका क्या आएगा, डिराइव्ड, इसको हम एस बार से डिनोट करेंगे। This is called derived set. समझ में आ रहा है क्या नहीं आ रहा है यहाँ पे, सॉरी क्लोजर है ना, this is called closure, right. जैसे ये सेट दे रखा है एस, तो इसमें इस सेट, ये सेट पूरा और इसका यूनियन वन का यूनियन है ना, तो ये हमारे पास क्या होगा इसमें इसका क्लोजर हो जाएगा, इसको एस बार से डिनोट करेंगे। क्लियर है। तो इसमें ये ध्यान देने की जरूरत है कि जो भी सेट है उस सेट और उसका डिराइव सेट का यूनियन जो होता है वो हमारे पास क्या होता है, क्लोजर होता है। ये समझाने की कोशिश करिए यहाँ पे। तो ये देखा, the union of set A and its derived set is called a closure of a set है and it is denoted by A bar. For example मैं बात करूं नेचुरल नंबर, इसमें नेचुरल नंबर है, है ना, और इसका जो डिराइव्ड सेट होता है, मैंने आपको अभी बताया था कि इसका जो डिराइव्ड सेट होता है वो फाइव होता है, तो इसका जो यूनियन है, है ना, विथ फाइव, तो इसमें ये हमारे पास क्या था, नेचुरल नंबर ही होता है। हम जानते हैं इसका जो क्लोजर होगा वो क्या होगा, नेचुरल नंबर का क्लोजर नेचुरल नंबर ही होता है। सेट ऑफ इंटीजर का जो क्लोजर है वो भी सेट ऑफ इंटीजर ही होता है, क्योंकि इसका जो डिराइव्ड सेट होता है वो हमारे पास क्या हो जाता है, फाइव हो जाता है, है ना, ये ध्यान देने की जरूरत है। इसमें हम बात करें रेश real number, sorry rational number, तो रेशनल नंबर का जो डिराइव्ड सेट होता है वो रियल नंबर होता है, है ना। इसमें जितने भी हमारे पास लिमिट पॉइंट्स होते हैं रेशनल नंबर के, वो हमारे पास यहाँ पे रियल नंबर होता है, क्योंकि बहुत सारे रेशनल नंबर, दो रेशनल नंबर के बीच में बहुत सारे इरेशनल नंबर भी होते हैं, तो रेशनल नंबर के जो limit point होते हैं वो रेशनल भी होते हैं और इरेशनल भी होते हैं, तो उसका जो सेट होगा वो रियल नंबर हो जाएगा, क्योंकि रेशनल और रियल नंबर जो होता है उसमें रेशनल और इरेशनल दोनों मिक्स हो जाते हैं, राइट। तो उसका जो सेट होता है उसको रियल नंबर बोलते हैं, क्लियर है। तो स्टूडेंट इसका जो डिराइव्ड सेट होता है, है ना, वो हमारे पास क्या होता है, रियल नंबर होता है, क्लियर है। तो अगर इसका हम क्लोजर लें, है ना, तो खुद क्यू एंड उसका यूनियन ऑफ आर, है ना, तो वो क्या हो जाएगा स्टूडेंट, are हो जाएगा, है ना। तो क्लोजर ऑफ जो क्यू होगा, है ना, मतलब क्यू का जो रेशनल नंबर का जो क्लोजर होता है वो हमारे पास क्या होता है, रियल नंबर होता है, ध्यान देने की जरूरत है। तो ये मैंने आपको बताई दिया यहाँ पे, है ना। इसमें ओपन इंटरवल का अगर हम बात करें क्लोजर, तो वो क्लोज इंटरवल हो जाएगा, क्योंकि आ, हम जानते हैं क्लोजर की डेफिनेशन क्या होती है, A bar is equal to open set, open set है, और हम जानते हैं ओपन सेट का जो क्लोजर होगा वो हमारे पास क्या होता है, क्लोज, derived set जो होता है वो क्या होता है, क्लोज सेट हो जाता है। तो इसका अगर हम यूनियन लेंगे तो इसमें ये क्लोज सेट ही आएगा, है ना। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, ओपन सेट का जो क्लोजर होता है वो हमारे पास क्या होता है, क्लोज सेट होता है, क्लियर।
नेचुरल नंबर का बता ही दिया मैंने आपको, ठीक है ना, है ना। आगे बढ़ते हैं। इसमें आइसोलेटेड पॉइंट क्या होता है, मतलब वो पॉइंट जो limit point नहीं, किसी भी सेट का वो पॉइंट जो limit point नहीं है, है ना। The point of a set which are not a limit point is called isolated point. For example, जितने भी फाइनाइट सेट होते हैं उन फाइनाइट सेट में कोई भी limit point एग्जिस्ट नहीं करता है, तो उसके जितने भी पॉइंट्स होते हैं वो सब क्या होते हैं, आइसोलेटेड पॉइंट होते हैं। For example natural number, natural number में कोई भी limit point एग्जिस्ट नहीं करता, तो नेचुरल नंबर का हर पॉइंट जो होता है वो आइसोलेटेड पॉइंट होता है। सेट ऑफ इंटीजर, वहां पे भी कोई limit point एग्जिस्ट नहीं करता, तो सेट ऑफ इंटीजर के जितने भी पॉइंट्स होते हैं वो सब क्या होते हैं, आइसोलेटेड पॉइंट्स होते हैं। क्लियर है, ये ध्यान देने की जरूरत है। अब ध्यान दीजिए, every point of finite set is isolated point, बताई दिया मैंने आपको सामने। इसमें क्लोज सेट क्या होता है, ध्यान दीजिए, क्लोज सेट क्या होता है, अगर S is subset of R and all the limit point of S belongs to S, अगर कोई भी सेट है उसके limit point का सेट S के अंदर कंटेन कर जाए, limit point का सेट जो होता है वो उसका क्या होता है, derived set होता है। अगर derived set जो है वो S के अंदर कंटेन कर जाए तो वो सेट जो होता है वो हमारे पास क्या होता है, क्लोज सेट होता है, है ना। ये देखो क्या बोला है, all the limit point of S, मतलब set of limit point S क्या होता है, derived set होता है ना, ठीक है ना, belongs to S, then S is called close set. मतलब इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, अगर एस क्लोज है तो उसका जो derived set होगा वो क्या होगा, एस में जाएगा। गेटिंग my point और नॉट, है ना। तो ये ध्यान देने की जरूरत है, है ना। derived set मैं आपको बताया था, ये derived set की डेफिनेशन दी थी यहाँ पे, है ना, एस डैश, क्लियर है। तो ये समझने की जरूरत है। इसमें बात करेंगे अब जितने भी फाइनाइट सेट होता है, इसमें फाइनाइट सेट की बात करेंगे हम, तो फाइनाइट सेट है, अगर मैं आपके सामने कोई सेट फाइनाइट करूं यहाँ पे, ध्यान दीजिए, है ना, ध्यान देने ध्यान देने की जरूरत है, है ना। तो जितने भी फाइनाइट सेट होते हैं, है ना, मान लीजिए ये कोई फाइनाइट सेट है, है ना, मान लीजिए कोई सेट है, नेचुरल नंबर को पकड़ते हैं, चलो, है ना, नेचुरल नंबर फाइनाइट तो नहीं होता है, पर हम जानते हैं नेचुरल नंबर का कोई भी हमारे पास limit point नहीं होता है, राइट। तो नेचुरल नंबर का कोई भी limit point नहीं होता, तो इसका जो हमारे पास derived set होगा वो क्या आएगा, फाई आएगा। और हम जानते हैं कि जो फाई होता है वो नेचुरल नंबर के अंदर क्या करता है, कंटेन कर जाता है। और फाई अगर नेचुरल नंबर के अंदर कंटेन कर रहा है तो इसका मतलब ये जो नेचुरल नंबर होगा ये क्या हो जाएगा हमारे पास, क्लोज सेट हो जाएगा। स्टूडेंट कोई भी सेट है उसका derived set अगर सेट के अंदर कंटेन कर रहा है तो वो क्लोज सेट होता है। तो नेचुरल नंबर, फिर एग्जांपल बात करूं सेट ऑफ इंटीजर, तो सेट ऑफ इंटीजर का जो derived set होता है वो फाई होता है, और हम जानते हैं फाई क्या होता है, सेट ऑफ इंटीजर के अंदर कंटेन करता है। तो भैया ये जो सेट जेड होगा ये हमारे पास क्या होगा, क्लोज सेट होगा, है ना। इसी टाइप से हम बात करें रियल नंबर, तो रियल नंबर का जो derived set होता है स्टूडेंट खुद रियल नंबर होता है, है ना, और रियल नंबर रियल नंबर के अंदर कंटेन करता है, राइट। तो रियल नंबर का जो सेट होता है ये हमारे पास क्या होता है, क्लोज सेट होता है। पर स्टूडेंट मैं आपको बताना चाहता हूं कि IT पे जाके वीडियो देख लीजिए पिछले वाला, जिसके अंदर मैंने इंटीरियर पॉइंट के बारे में बताया था कि आर जो होता है वो ओपन सेट होता है, set of interior points is called open set, right. तो रियल नंबर जो होता है वो इन, uh, हमारे पास ओपन सेट भी होता है और रियल नंबर यहाँ पे क्लोज सेट भी होता है, ध्यान देने की जरूरत है ना।
क्योंकि इसका limit point का जो सेट होता है वो भी इसके अंदर कंटेन करता है। गेटिंग माय पॉइंट? तो इस चीज को समझने की जरूरत है। पर स्टूडेंट मैं आपके सामने बताना चाहता हूं यहाँ पे कि हमारे पास जो क्यू है, है ना, तो रेशनल नंबर का जो डिराइव्ड सेट होता है वो रियल नंबर होता है, और हम जानते हैं रियल नंबर, अब जो भी डिराइव्ड सेट होता है, अब ध्यान देने की जरूरत है कि जो भी डिराइव्ड सेट होता है वो एस के अंदर कंटेन करता है। देखो क्यू का डिराइव्ड सेट किसमें कंटेन करना चाहिए, क्यू में कंटेन करना चाहिए, पर हम जानते हैं कि जो आर होता है वो क्यू में कंटेन नहीं करता है, इसलिए हम ध्यान ध्यान देने की जरूरत है कि जो रेशनल नंबर का सेट होता है वो कभी भी क्लोज सेट नहीं होता है, क्योंकि उसका जो डिराइव्ड सेट होता है वो रियल नंबर होता है, रियल नंबर कभी भी रेशनल नंबर के अंदर कंटेन नहीं करेगा। दैट्स वाई ये हमारे पास यहाँ पे क्लोज सेट नहीं होता। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो काम की चीज है ना। पर नेचुरल नंबर और जेड जो होता है ये हमारे पास क्या होता है, क्लोज सेट होता है, जो आपके अभी आपके सामने एक्सप्लेन किया, राइट। इसमें थ्योरम है यहाँ पे, the intersection of an arbitrary family of close set is also a close set. इसमें जितने भी हमारे पास क्लोज सेट है उनका अगर हम इंटरसेक्शन लें यहाँ पे, है ना, तो वो हमेशा यहाँ पे क्या होगा, क्लोज सेट होगा। तो एक एग्जांपल लेते हैं, मान लीजिए हमारे पास कोई क्लोज सेट का सेट है S N, N belongs to N be the set of close set, then S is equal to intersection of S N. हमें ये प्रूव करना है कि ये जो सेट एस है ये भी हमारे पास यहाँ पे क्या होगा, क्लोज सेट होगा। पर स्टूडेंट मैंने अभी आपके सामने बता दिया कि जो क्लोज सेट होता है वो क्या होता है, हमारे पास limit point का सेट होता है। तो अगर हम कोई एक limit point लें, alpha is limit point of S, अगर ये अल्फा जो है ये एस का limit point है तो ये इसके इंटरसेक्शन के हर पॉइंट का क्या होगा, सेट का limit point होगा। So alpha is limit point of each S N and given that S N is a close, और हम जानते हैं कि एस एन यहाँ पे क्या है, क्लोज है, तो अल्फा बिलोंग्स टू क्या आ जाएगा, एस एन में आ जाएगा, और अगर अल्फा एस एन में है तो इसके इंटरसेक्शन में भी होगा, और इंटरसेक्शन में भी है तो एस में भी हो जाएगा, तो एस यहाँ पे क्या हो जाएगा, क्लोज सेट होगा। तो बहुत ईजिली हम इसको यहाँ पे इस तरह से प्रूव कर सकते हैं। तो इस मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे मैंने आज आपके सामने पढ़ाया limit point के बारे में, limit point से फिर मैंने आपको बताया यहाँ पे कि जो डिराइव्ड सेट होता है वो क्या होता है, उसके बाद फिर मैंने आपके सामने बताया कि क्लोजर क्या होता है, फिर आइसोलेटेड पॉइंट्स क्या होता है, और उसके बाद मैंने आपके सामने बताया यहाँ पे कि जो क्लोज सेट होता है वो क्या होता है। तो बहुत अच्छे तरीके से आपको समझ में आया होगा। स्टूडेंट लास्ट में मेरी वीडियोस हैं, ये मेरा जो प्लेलिस्ट है ये मेरा नया वाला चैनल है जहां पर IIT-JAM, CSIR NET, GATE की जो previous year questions with concept आपको पढ़ा रहा हूं, प्लीज जाके देखिए, बहुत अच्छा हेल्पफुल कंटेंट है। और ये वाला जो प्लेलिस्ट है यहाँ पे मैं real analysis के जो वीडियोस हैं वो अपलोड कर रहा हूँ, जिसमें मैंने सेट थ्योरी पढ़ाया, नेबरहुड पढ़ाया, इंटीरियर पॉइंट पढ़ाया, limit point भी अभी हो गया है, बेल्जनो वाइसस थ्योरम में आगे पढ़ाने वाला हूं, तो वो प्लेलिस्ट आपको यहाँ पे मिल जाएगी। ये दोनों मेरे चैनल है स्टूडेंट, ये मेरा नया चैनल है जिसपे मैं वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ for IIT-JAM, CSIR NET और गेट, और ये मेरा पुराना चैनल है जिसपे मैं हर मैथ्स की वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ। So thank you so much for watching me. Like करिए, शेयर करिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रखिए सो that क्या आने वाली क्लासेस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। और कमेंट जरूर करो भैया, कुछ नहीं बिगड़ता है आपका, है ना, पर मेरे को बहुत फायदा मिलता है ना, क्योंकि मेरे को मोटिवेशन मिलता है ताकि मैं आपके लिए नेक्स्ट और भी अच्छे वीडियोस लेके आऊँ। सो धन्यवाद, बाय बाय।